स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से XPclasses में। मैं चेतन प्रताप आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास ट्वेल्थ में हिंदी में काव्य के अंतर्गत भवानी प्रसाद मिश्र द्वारा रचित एक कविता जिसका शीर्षक है Boond Tapki Ek Nav Se। ये जो कविता है वो इनकी काव्य रचना दूसरा सप्तक से ली गई है। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी ऑन कर लें जिससे हम आगे जो भी वीडियो दें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और साथ ही साथ हमारे जो अदर दूसरे चैनल हैं मैथिस्क और गोले का ज्ञान, उनको भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो से Boond Tapki Ek Nav Se। इसमें क्या है कि छोटी सी जो प्राकृतिक घटना है, आकाश से बूंद का टपकना, उस आकाश से बूंद का टपकना कवि ने बड़े एक सुंदर ढंग से प्रस्तुत किया है। ऐसे प्रस्तुत किया है जैसे कवि को लगता है कि प्रेमिका द्वारा उस पर दृष्टि डाली गई हो, माने प्रेमिका ने किसी पथिक को, पथिक यहाँ कौन है, कवि स्वयं है, पथिक को झरोके से झांक कर देखा हो और ऐसे देखा हो कि एकदम से झलक दिखाई और फिर वापस छिप गई, इसी तरीके से, यानी बूंद से आकाश का बूंद, आकाश से बूंद का टपकना उन्होंने इसी ढंग से इसमें बताया। तो बहुत अच्छी पोयम है, आपको मज़ा आ जाएगा। वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना है, कंप्लीट देखना है और अच्छे से समझना है। तो चलिए शुरू करते हैं। Boond Tapki Ek Nav Se, किसी ने झुक कर झरोके से कि जैसे हंस दिया हो, हंस रही सी आंख ने जैसे किसी को कस दिया हो, ठगा सा कोई किसी की आंख देखे रह गया हो, बहुत से उस बहुत से रूप को रोमांच रोके सह गया हो। Boond Tapki Ek Nav Se और जैसे पथिक छू मुस्कान, चौंके और घूमे आंख उसकी जिस तरह हंसती हुई सी। समझे जरा फिर से कि Boond Tapki Ek Nav Se किसी ने झुक किसी ने झुककर झरोके से कि जैसे हंस दिया हो, हंस रही सी आंख ने जैसे किसी को कस दिया हो, ठगा सा कोई किसी की आंख देखे रह गया हो, उस बहुत से रूप को रोमांच रोके सह गया हो। Boond Tapki Ek Nav Se और जैसे पथिक छू मुस्कान चौंके और घूमे उसकी आंख जिस तरह हंसती हुई सी आंख चूमे, उस तरह मैंने उठाई आंख, बादल फट गया था, चंद्र पर आता हुआ सा अभ्र थोड़ा हट गया था। Boond Tapki Ek Nav Se ये कि जैसे आंख मिलते ही झरोखा बंद होले और नुपुर ध्वनि छमक कर जिस तरह द्रुत छंद होले, उस तरह बादल झमक कर जिस तरह द्रुत छंद होले, उस तरह बादल सिमट कर चंद्र पर छाए अचानक और पानी के पानी के हजारों बूंद तब लाए अचानक। समझिए जरा कि कवि कहता है कि Boond Tapki Ek Nav Se, कि नभ माने आकाश, आकाश से एक बूंद टपकी, किसी ने झुककर झरोके से कि जैसे हंस दिया हो, यानी ऐसे बूंद टपकी आकाश से कि ऐसे लगा जैसे किसी ने चुपके से झरोके से देख देख कर मुस्कुरा दिया हो। कि Boond Tapki Ek Nav Se किसी ने झुककर झरोके से, झरोके माने खिड़की, कि जैसे हंस दिया हो, ऐसे प्रतीत हुआ जैसे झुक के किसी ने झरोके से हंस दिया हो। हंस रही सी आंख ने जैसे किसी को कस दिया हो, और हंसती हुई आंख ने जैसे कि किसी को कस दिया हो, अर्थात अपने आप में बांध लिया हो, अपनी मुस्कान से मुग्ध कर दिया हो। कि ऐसे प्रतीत हुआ कि जब आकाश से बूंद टपकी तो ऐसे लगा कि जैसे झरोके से किसी ने झांक लिया हो एकदम से, और झांक के हंस दिया हो, मुस्कान दे दी हो, और हंस रही सी आंख ने जैसे किसी को कस लिया हो, कस दिया हो। अब उस हंसती हंसती हुई आंख से ऐसे प्रतीत हुए जैसे किसी को कस लिया हो, अर्थात मोहित कर लिया हो, बांध लिया हो अपने आप में, अपने आकर्षण में। यहाँ कवि ने बूंद के गिरने की तुलना किसी के झरोके से झांकने की तुलना की है, यानी बूंद के गिरने की तुलना किसी के, किसी स्त्री के, सुंदर स्त्री के झरोके से झांकने से तुलना की गई है कि झरोके से, खिड़की से जब वो झांकती है मुस्कुराती हुई, तो उससे तुलना की है। और कहा है कि जब कोई एक नारी मुस्कुराती है इस तरीके से तो वो अपने मोह पास में, अपनी हंसी में, अपनी हंसती हुई आंखों से, जब कोई व्यक्ति मुस्कुराता है तो आंखें भी हंसती हैं, उन हंसती हुई आंखों से किसी को कस दिया हो किसी स्त्री ने, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जैसे ही आकाश से बूंद टपकी तो ऐसा ही प्रतीत हुआ कि जैसे किसी ने झरोके से झांका हो और अपनी हंसती हुई आंख से ऐसा आकर्षण फैलाया कि देखने वाले को, उस झलक देखने वाले को बिल्कुल बांध के रख दिया हो, कस दिया हो। ठगा सा कोई किसी की आंख देखे रह गया हो, और ऐसे लगता है जैसे कवि कहता है कि ठगा सा कोई किसी की आंख देखे रह गया हो, और जैसे कोई किसी की मुस्कान युक्त आंखें देख के बड़ा ठगा सा रह जाता है, वैसे ही आकाश की बूंद देख, बूंद नभ से जब टपकी, ऐसा देखकर मैं भी ठगा सा रह गया। ठगा सा कोई किसी की आंख देखे रह गया हो, बहुत से उस बहुत से रूप को रोमांच रह के सह गया हो। समझिए, बहुत बड़ी बात कही, उस बहुत से रूप को, हालांकि एक ही रूप को बहुत सा कहा, यानी इतना आकर्षण, इतना सौंदर्य उस रूप में कि जैसे कोई इस आकर्षण और सौंदर्य से भरे उस रूप को रोमांच रोके सह गया हो, अपने आप को रोमांचित अनुभव कर, करने के बाद भी अपने आप को उसने रोक लिया हो, सहन कर लिया हो।
ऐसा प्रतीत हो रहा। उस बहुत से रूप को रोमांच रोके सह गया हो। माने कवि यहाँ कह रहे हैं कि जब आकाश से बूंद टपकी तो पहले तो यूं लगा कि जैसे किसी स्त्री ने झरोके से झांका हो, और उसने जो झांका हो वो ऐसे झांका हो जैसे कोई सुंदर स्त्री जब झांकती है मुस्कुराते हुए तो उसकी आंखों में भी एक मुस्कुराहट रहती है, तो अपनी वो मुस्कुराती हुई आंख से, हंसती हुई आंख से किसी को कस देती है, माने देखने वाले को आकर्षण में बांध लेती है। और कोई व्यक्ति ठगा से उस आंख को देख देखते रह जाता है। और जो मुखमंडल की सुंदरता होती उस बहुत से रूप को रोमांच रह के सह गया हो, और उस बहुत से रूप को रोमांच रोके सह गया हो, अपने रोमांचित रोमांचित होकर, माने रोमांचित होते हुए भी उसको सह गया हो, ऐसे प्रतीत हो रहा कि बहुत उस रूप के आकर्षण को रोमांचित हो, होकर अर्थात आनंदित होकर भी पाने की लालसा रख के भी वह सह गया हो। Boond Tapki Ek Nav Se और जैसे पथिक छू मुस्कान चौके और घूमे उसकी आंख, जिस तरह हंसती हुई सी आंख चूमे उस तरह मैंने उठाई आंख। बादल फट गया था, चंद्र पर आता हुआ सा अभ्र थोड़ा हट गया था। अब कवि कहते हैं Boond Tapki Ek Nav Se, कि जब नभ से वो बूंद टपकी, यानी कौन सी बूंद, कि जो कोई जो स्त्री झरोखे से झांक रही उसकी बात हो रही। यहाँ अब उसकी बात कवि कर रहा है कि कह रहा है कि Boond Tapki Ek Nav Se, कि जब आकाश से बूंद टपकी तो ऐसे लगा जैसे कोई और जैसे पथिक छू मुस्कान, कि जैसे उस मुस्कुराती हुई स्त्री को, यहाँ तुलना किससे की गई, झरोके से झांकती हुई स्त्री से, कि और जैसे पथिक छू मुस्कान, कि पथिक ने भी उस मुस्कान को छू लिया हो और बड़े चौंक के वो घूम गया हो, चौंके और घूमे आंख उसकी, उस मुस्कान को, उस झलक को देखने के लिए बड़ा चौंक गया वो, जैसी उसने देखा तो उसकी आंख घूम गई उस तरफ, चौंके और घूमे आंख उसकी, जिस तरह हंसती हुई सी आंख चूमे, और जिस तरह हंसती हुई सी आंख चूमे, यानी वो बड़ा चौंक के घूम गया और ऐसे घूम गया जैसे वो अपनी मुस्कान से भी उन उन आंखों को चूमना चाहता हो, जिस तरह हंसती हुई सी आंख चूमे। यानी कहने का मतलब एक प्रकार का दर्शन भी एक प्रकार का चुंबन होता है, है ना। तो जैसे एक आंख ने दूसरी आंख को चूमा हो, ऐसे लगा। उस तरह मैंने उठाई आंख, कवि कहता है उसी तरह से मैंने आंख उठाई, जैसे आंख ने आंख का स्पर्श किया हो, आंख ने आंख को चूमा, उसी तरह मैंने आंख उठाई। बादल फट गया था, यानी जो भी पर्दे थे वे फट गए थे, हट गए थे। चंद्र पर आता हुआ सा अभ्र थोड़ा हट गया था, अभ्र माने बादल, और जो चंद्रमा पर जो बादल आ रहा था, अर्थात जो स्त्री स्त्री के सामने जो पर्दा था झरोखे में, वो पर्दा हट गया था।
अब्र थोड़ा हट गया था। यहाँ अब्र माने बादल होता है, लेकिन स्त्री से अगर तुलना यहाँ करेंगे जो स्त्री झांक रही थी, तो फिर अब्र का अर्थ इधर पर्दे से होगा। वैसे तो बादल होता है कि जैसे कोई चंद्रमुख हो, चंद्रमा हो, चंद्रमा के सामने बादल आ जाए तो बाद चंद्रमा दिखाई नहीं देता। तो चंद्र पर अब पूरा, चूंकि स्त्री के पूरे दर्शन हो, इसके लिए क्या हुआ, चंद्र पर आता हुआ सा अभ्र माने बादल थोड़ा हट गया था। अब चंद्र मतलब है स्त्री, स्त्री के सौंदर्य की तुलना चंद्र से की गई। तो चंद्र पर आता हुआ सा अभ्र थोड़ा हट गया था। Boond Tapki Ek Nav Se, और कवि कहता है कि Boond Tapki Ek Nav Se, कि जब नभ से बूंद टपकी, ये कि जैसे आंख मिलते ही झरोखा बंद हो ले, और ऐसे बूंद टपकी जैसे आंख से आंख मिली, प्रेमी और प्रेमिका की जब आंख मिली, यानी कवि की जब उस स्त्री से आंख मिली जो झांक रही थी, तो कवि कहते हैं कि Boond Tapki Ek Nav Se, ये कि जैसे आंख मिलते ही झरोखा बंद हो ले, कि ऐसे लगा जैसे आंखों के मिलते ही झरोखा बंद हो गया हो। आंख मिलते ही झरोखा बंद हो ले, और नुपुर ध्वनि झमक कर, और नुपुर नुपुर ध्वनि, और नुपुर ध्वनि झमक कर जिस तरह द्रुत छंद होले, और, और नुपुर ध्वनि झमक कर जिस तरह द्रुत छंद होले। छंद माने संगीत, वैसे तो यहाँ छंद का मतलब कविता का छंद होता है, दोहा छंद जैसे होता है वैसे ही। तो कवि कहते कि जैसे ही आँख मिली, मिलते ही झरोखा बंद होले, आँख से आँख मिली उस स्त्री की, कवि की, कवि की आँख से उस स्त्री की आँख जब मिली तो एकदम से झरोखा बंद हो गया, अर्थात दर्शन बंद हो गया, पर्दा गिर गया, उसने पर्दा गिरा लिया। और नुपुर ध्वनि, और ऐसे लगे जैसे नुपुर की ध्वनि, पायलों की ध्वनि झमक कर, क्या हुआ, झमक कर जिस तरह द्रुत छंद होले, द्रुत छंद, द्रुत माने तेज, छंद माने छंद, कि ऐसे लगा जैसे ध्वनि भी, नुपुर की ध्वनि भी एकदम से छंद हो गई हो, अर्थात संगीत एक राग में बदल गई हो, या एक ये कहें कि एक जैसे दोहा चौपाई छंद वगैरह होता है, है ना, उस तरीके से बदल गई हो, माने एक कविता बन गई, एक रस बन गया, उसमें आनंद आ गया हो। उस तरह बादल सिमट कर चंद्र पर छाए अचानक, कि ठीक फिर वैसे ही बादल सिमट कर अचानक चंद्र पर छा गया, अर्थात पर्दा गिर गया, स्त्री ने पर्दा वो डाल लिया, तो उस इस चंद्रमा रूपी उस स्त्री पर क्या हो गया, बादल अचानक छा गए, और पानी की के हजारों बूंद तब आए अचानक, फिर हजारों बूंदें पानी की गिरने लगी। तो I think ये वीडियो आपको कंफर्म हो गया होगा, पूरा समझ में आ गया होगा क्या है। यदि समझ में आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आगे अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, VandeMatram.